नमस्कार दोस्तों, Gurukul of politics पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त धर्मेंद्र कुमारी और आज पॉलिटिक्स की बात नहीं होगी, आज बातें होंगी सोने की और सोना जहां से निकलता है उन माइंस की। हमारे साथ हैं parveen sangwan जी जो bhiwani से हैं, ऑस्ट्रलिया के पर्थ में गोल्ड माइंस हैं, उनमें काम करते हैं, हमारे रिश्तेदार भी हैं। तो आज जानते हैं इनसे कुछ माइंस और जूलॉजी से जुड़ी हुई बहुत बहुमूल्य जानकारियाँ। आपको भी कोई जानकारी इनसे चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। सांगवान साहब, आपका Gurukul of politics पर स्वागत है।
धन्यवाद जी।
प्रवीण भाई, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि bhiwani से पर्थ जाना ये कैसे संभव हुआ?
ये एक लंबी जर्नी है। मेरा मानना है कि भी हर किसी की अपनी एक कहानी होती है।
जी बिल्कुल।
तो रोज़गार के लिए हम लोग बाहर निकलते हैं, घर छोड़ते हैं। मेरे पिताजी ने गांव छोड़ा, शहर में आए। शहर से मैं रोज़गार के लिए आगे पढ़ने के लिए मैंने कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से एम टेक जियोफिजिक्स किया।
अच्छा।
फिर वहाँ से मेरा करियर शुरू हुआ। तो फिर भारत के कई हिस्सों में मैंने काम किया, हैदराबाद से शुरू करके फिर नॉर्थ ईस्ट में आसाम, अरुणाचल, फिर उसके बाद बॉम्बे, गुड़गांव, और फिर 2011 में एक अपॉर्चुनिटी आई मेरे सामने कि मेरे को एक इंटरनेशनल वाटर्स में काम करने का मौका मिला, जहाँ पर हम तेल और गैस की खोज करते थे।
हम्म।
तो वहाँ पर काफ़ी ट्रैवलिंग हुई, कई देशों में जाना हुआ और रोज़गार के लिए या फिर काम करने के लिए कंपनी के प्रोजेक्ट थे। तो ऐसे चलते चलते 2011 के बाद हम चार साल के बाद ये सोचा कि भी हम ऑस्ट्रेलिया मूव कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम पे कंपनी जो हमारी थी उसने अपॉर्चुनिटीज़ थी वहाँ पे कि भी आप ऑफिस में आके काम करें।
हम्म,
तो वहाँ से एक शुरुआत हुई। और इससे अभी एक किस्सा और जोड़ूंगा।
हम्म।
आ, 2002 में जब मेरी ग्रेजुएशन हुई तो उस टाइम भी एक विचार आया था कि भी आगे बाहर मूव कर सकते हैं, और ऑस्ट्रेलिया ही एक ऑप्शन था।
बाहर मूव
और ये एक टाइमिंग की बात होती है कि विचार उस टाइम पे आया, मैं नहीं गया और यहीं पे पढ़ा और फिर आगे काम किया।
और 2011 में गए हैं।
हाँ, 2016 में गया, तो वो लगभग 14 साल के बाद जाना हुआ, अलग परिस्थितियों में।
हम्म। हम्म। अच्छा, गांव कौन सा आपका?
मेरा गांव पैतावास है।
पैतावास है। तो सांगवान साहब, जैसे आप भारत में काम किया और फिर आप पर्थ में सेटल हो गए।
हाँ जी।
पर्थ का नाम सामने आते ही सोना ही सोना नजर आने लगता है, और आप भी चूंकि एक माइंस कंपनी में काम करते हैं, जो पर्थ शहर है या जो ऑस्ट्रेलिया है उसकी ग्रोथ की क्या वजह है, कैसे वो आगे बढ़ रहा है वो शहर?
पर्थ शहर है वर्ल्ड का, पूरी दुनिया का सबसे आइसोलेटेड शहर है।
अच्छा।
जो एक जनसंख्या अगर हम माने एक लाख से ज़्यादा किसी शहर की हो तो वो पर्थ एक ऐसा शहर है दुनिया का जो सबसे ज़्यादा दूर है।
हम्म।
उसके आसपास कोई शहर आता है तो एडलेड आता है, लगभग ढाई हज़ार किलोमीटर दूर है।
अच्छा, इतनी दूर।
हाँ जी।
हम्म।
और उसके अलावा उसकी नॉर्थ में जो है डार्विन है, उसकी भी इतनी जनसंख्या नहीं है। या फिर पूरा इंडियन ओशन है कि कोई शहर नहीं है, दूसरा देश ही आता है।
हम्म।
तो ये मानिए कि ढाई तीन हज़ार किलोमीटर से पहले वहाँ पे कोई बड़ा शहर नहीं है। छोटे छोटे कस्बे हैं, किसी में पचास लोग रहते हैं, किसी में पाँच सौ रहते हैं, कोई एक दो इक्का दुक्का है जिसमें पच्चीस तीस हज़ार की जनसंख्या है।
हम्म।
तो और पर्थ के साथ एक ये है कि क्योंकि ये ज्योग्राफिकली बहुत आइसोलेटेड है और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है, भारत से ज़्यादा क्षेत्रफल है।
हम्म।
जिस राज्य की राजधानी है ये, उसका क्षेत्रफल भारत से ज़्यादा है।
अच्छा।
तो और वहाँ पर बहुत ज़्यादा मिनरल्स हैं, वहाँ की, हाँ बहुत ज़्यादा खनिज है।
हम्म, खनिज बहुत है।
वहाँ की जो जियोलॉजी है वो ऐसी है कि बहुत सारे फेजेस से वो गुजरी है और उसके अंदर काफ़ी सारे मिनरल्स वहाँ पर है, खनिज बहुत ज़्यादा है वहाँ।
तो उनकी माइंस करके ऑस्ट्रेलिया पैसे कमाता है, जिसमें सोना भी एक है।
हाँ जी। हाँ, वहाँ पर बहुत सारे खनिज है। सबसे ज़्यादा जो शुरुआत हुई, सबसे पहले जो शुरुआत हुई थी वो सोने से हुई थी।
सोने से भी।
हाँ, तो ये 1850 के करीब की बात है कि ऑस्ट्रेलिया में गोल्ड रश स्टार्ट हुआ था।
हम्म। उस टाइम तो हम आज़ादी के लिए लड़ रहे थे।
हाँ जी, बिल्कुल। ये एक आयरनी है, कई बार इस बारे में बात होती है कि भारत जब अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहा था उस टाइम पर ऑस्ट्रेलिया एक पीनल कॉलोनी, मतलब कि कॉन्विक्ट्स वहाँ भेजे जाते थे, जैसे हमारे यहाँ सजाए काला पानी के लिए अंडमान निकोबार भेजा जाता था, ऐसे ही इंग्लैंड से अगर किसी ने ब्रेड चोरी कर ली, छोटे मोटे क्राइम, छोटा है बड़ा है जैसा भी है, उन लोगों को वहाँ पे भेजा जाता, हाँ ऑस्ट्रेलिया भेज दिया जाता था।
हाँ। हाँ। वहाँ भेज दिया जाता था। हम्म।
और ऑस्ट्रेलिया में भी एक दो शहर ही थे, सिडनी और मेलबर्न, वो आ, पीनल कॉलोनी बोला जाता था उनको कि।
हम्म।
और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया उन दिनों में कुछ नहीं था, वहाँ पे कुछ नहीं होता था।
अच्छा, कुछ भी नहीं था।
हाँ, वो इतना रिमोट था, वहाँ कोई जाना नहीं चाहता था।
हम्म। हम्म।
तो फिर क्या हुआ कि जब गोल्ड रश स्टार्ट हुआ तो सबसे पहले हुआ मेलबर्न के आसपास, मेलबर्न, बेंडिगो इधर, और सिडनी के आसपास, क्योंकि वहाँ पे लोग थे और उनको ऐसे ही ज़मीन के ऊपर मिला गोल्ड।
अच्छा, से मिल जाता था उनको।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही मिलता है वो।
हम्म।
पहले तो बहुत ज़्यादा मिलता था, आज भी मिल जाता है।
जाते हैं लोग सोना खोजने में।
हाँ, वहाँ पर काफ़ी सारी संख्या है लोगों की और वो अलग अलग तरीके के लोग हैं।
जैसे कुछ बुज़ुर्ग हैं साठ सत्तर साल के, वो अपनी एक कार लेंगे, बड़ा जीप टाइप, और पीछे एक कैरावन जोड़ेंगे और एक महीने का, तीन महीने का एक ट्रिप प्लान करेंगे उस एरिया का, कि वो वहीं रहेंगे और एक मेटल डिटेक्टर लेके अपना घूमते रहेंगे और ढूंढते रहेंगे वहाँ।
हम्म। उस एरिया का। सोना ढूंढेंगे।
हाँ तो उस गाड़ी में उनका खाने का सामान होगा और फ्रिज वगैरह, सोने का सारा प्रबंध होगा, पानी वगैरह उसमें होगा।
सब कुछ होता
आसपास कुछ शहर होते हैं सौ दो सौ किलोमीटर की रेंज में, तो वहाँ से वो अगर उनको कुछ सप्लाई चाहिए तो वो ले लेते हैं। एक तो ये है। और फिर उसके अलावा लोग कुछ छोटी कंपनियाँ भी हैं, जैसे आप और मैं मिलके एक कुछ कंपनी बना ली, छोटी सी इन्वेस्टमेंट करी कि भी दो तीन साधन ले लिए खोदने के लिए, कुछ प्रोसेसिंग करने के लिए, एक, एक लेवल वो भी है उनका।
कंपनी बना ली। हम्म।
और फिर तीसरा आ जाता है कि बड़ी कंपनियां जो है, बड़ी कंपनियां बहुत बड़े लेवल, हाँ, Commercial mining.
हम्म। जो कमर्शियल माइनिंग करती है। अच्छा, तो जो ऑस्ट्रेलिया में गोल्ड रश है, जिसकी वजह से ऑस्ट्रेलिया फल फूल रहा है, वहाँ से हज़ारों टन सोना निकलता है साल में और दुनिया का सबसे अच्छा सोना वो बेचते हैं।
हम्म।
तो एक तो ये छोटे छोटे लोग हो गए जो सोना वहाँ पे ढूंढने जाते हैं।
हाँ जी।
कोई आपको ऐसा मिला जिसको सोना मिला हो वहाँ पे?
हाँ जी, वहाँ पर मैं ज- क्योंकि माइंस पे काम करता हूँ तो वहाँ जैसे बता रहा था कि लोग घूमते रहते हैं अपनी गाड़ी लेके, तो एक कैफ़े पे हम बैठे हुए थे, तो ऐसे बातें करते करते पता चला कि भी वो लगभग दो हफ्ते से वहाँ पे कर रहे थे और उन्होंने उनको सोने की छोटी छोटी नगेट्स मिली।
हम्म। अच्छा।
हाँ, बिल्कुल छोटे नाखून से भी साइज़ के, वो काफ़ी कीमत होती है।
हम्म। खैर वो मैन कीमती थे।
हाँ, तो वहाँ, और ये इलीगल भी नहीं है, सरकार ने इसको पूरा से, हाँ, ज़मीन पे जो मिलेगा वो उसका हो जाता, ज़मीन से नीचे जो है वो उसके लिए परमिट लेना पड़ता है, और तीन चार तरह के परमिट रहते हैं।
जिसको मिला उसका हो गया है। हम्म। हम्म।
तो सरकार ने पूरा सिस्टम कर रखा है कि कोई इलीगल काम ना हो। और
अच्छा, जैसे अपने यहाँ माइंस की खुदाई होती है तो जो नियम बनाए जाते हैं वो नियम तो दिखाने के लिए होते हैं, बहुत सारा मतलब वायलेशन होता है यहाँ नियमों का।
हाँ,
क्या उधर क्या सिस्टम है इस तरह का?
वहाँ पर गवर्नेंस अच्छी है कि जैसे मेरी माइंस पे हम पानी यूज़ करते हैं, ग्राउंड वाटर बहुत कीमती है हर देश में, हर जगह काफ़ी कीमत है।
हम्म। आप नीचे पानी तो नीचे का लिमिटेड है।
हाँ जी, तो वहाँ पर हम मान लीजिए कि हमें एक लाख लीटर पानी चाहिए एक हफ्ते का, तो अब वो उसकी वाटर टेबल है हमारा सौ मीटर पे।
हम्म।
अब तो सौ से अगर वो डेढ़ सौ चला जाता है तो वहाँ पर हम डेढ़ सौ से दो सौ नहीं होने देंगे, हम उसको इंतज़ार करेंगे कि अगले साल वो रिचार्ज हो जाए, उतना ही उसको रिकवर कर सकते हैं कि ताकि वो सौ मीटर पे आ जाए।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि सौ मीटर से आप दो सौ, तीन सौ, चार सौ पहुँचा दिया, वहाँ पानी ख़त्म ही कर दिया एक तरह से। तो उसके लिए अलग अलग लोकेशन पे वेल ड्रिल कर दिए जाते हैं कि वे वहाँ से पानी लेते रहें। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल है। दूसरा है वहाँ पे वाइल्ड लाइफ है कि वो लोग काफ़ी ध्यान रखते हैं कि वहाँ की जो नेटिव स्पीसीज़ है, फ्लोरा और फोना की, मतलब पेड़ पत्ते और जो जानवर, कि एकदम से ख़त्म ना हो जाए। तो अभी हमारे यहाँ जैसे ओलिव पाइथन का काफ़ी है कि पाइथन एक दो मीटर का सांप होता है जिसमें जहर नहीं होता।
हम्म। हम्म।
हम और वो एक प्रिजर्वेटिव की कैटेगरी में है।
उन्होंने डाल रखे हम्म।
हाँ जी, हाँ, कि उनको कंजर्व किया जाए कि उनको आ, मार नहीं सकते, तो उनका ध्यान रखा जाता है। उसी तरह है वहाँ पे कुछ उल्लू है, उनका भी रखा जाता है कि भी उनको उनकी एक हैबिटेट अलग से बनाई जाए ताकि वो वहाँ पे चले जाए और यहाँ पे वहाँ मार, हाँ, उनको नुकसान ना हो।
उसका मतलब नुकसान ना हो। हम्म।
तो ऐसा नेचर के जो अलग अलग है, फूल पत्तों से लेके जानवरों से लेके और पानी से लेके जो भी रिजर्व है उनको वैसा किया जाए।
अच्छा प्रवीण जी, जैसे आप तो हिस्टोरिकल बहुत जानकारियाँ रखते हो जूलॉजी के अलावा, तो जैसे अंग्रेज जिस भी देश में गए उस देश का नेचुरल जो खनिज थे उनका बहुत उन्होंने दोहन किया, लूट लूट के वो लोग इंग्लैंड ले जाते रहे।
हम्म। हाँ जी।
तो जब वो लोग ऑस्ट्रेलिया गए और इस ऐसी जगह का जब उनको पता चला तो उन्होंने क्या किया वहाँ के लोकल नागरिकों के साथ, हुआ किस तरह की छवि अंग्रेजों की ऑस्ट्रेलिया में है?
हम्म। अच्छा, लोकल नागरिक जो है उनको अबोरिजिनल बोलते हैं, वो बहुत ही आदिवासी तरह के लोग थे जब तक अंग्रेज वहाँ गए।
हम्म।
जहाँ तक मेरी जानकारी है वो लोगों के पास कपड़े नहीं थे, उन लोगों के पास घर नहीं थे, वो खेती नहीं करते थे, वो जो और लेकिन वो नेचर से बहुत प्यार करते, वो किसी एक जगह रुक के अपना घर नहीं बसाया क्योंकि उनकी सोच या उनके विचार ऐसे हैं कि भाई हम जो यहाँ रिसोर्सेज हैं इसको ख़त्म ना करें, हम आगे चलते आगे अपनी जगह बदलते रहे।
हम्म। बदलते रहे,
तो ये उनकी कहानी है कि क्यों उन्होंने घर नहीं बनाया, ऐसा बोलते हैं वो लोग।
हम्म।
तो जब अंग्रेज गए वहाँ पर तो उन्होंने वहाँ देखा कि भाई इनको तो कुछ ज़्यादा जानकारी है नहीं, तो उनके लिए आसान था क्योंकि उनके पास ना तो कोई हथियार थे और ना वो इतने संगठित थे।
हम्म। संगठित थे, उनको पता भी नहीं था लड़ाई लड़नी है इन लोगों के साथ।
हाँ हाँ, तो वो उनके लिए बहुत आसान रहा कि उनको पूरे कॉलोनाइज करना, और उन्होंने काफ़ी हद तक एक जो अंग्रेज़ों का व्यवहार था एक जानवरों की तरह उन्होंने किया, बहुत ही क्रूअल था।
क्रूर हम्म। वहाँ के लोग मानते हैं इस बात को जो लोकल लोग हैं।
हाँ, लोकल लोग तो काफ़ी आहत भी हैं, काफ़ी परेशान भी हैं जो उनके इतिहास को देखते हैं, जो उनके बारे में वो करते हैं। और कई सारी उन्होंने अंग्रेज़ों ने वहाँ पर पॉलिसीज़ ऐसी बनाई जिनके परेशानी उनको उठानी पड़ी कि फॉर एग्जांपल कि उन्होंने एक जनसंख्या मतलब एक टाइम पर एक पीढ़ी के जितने बच्चे थे उनको अलग कर दिया उनके परिवार से, ये सोचकर कि भाई इनको हम अलग से पढ़ाएंगे और इनको हम सभ्य बनाएंगे, अपने जैसा बनाएंगे।
हम्म। हम्म। हाँ, मतलब सभ्य बनाए, हम्म।
तो उसको लॉस्ट जनरेशन बोलते हैं।
हाँ, वो, वो अपनी परंपरा ही खो दी उन बच्चों ने।
हाँ जी, तो ये एक हुआ। फिर उन्होंने मिक्स ब्रीड का किया कि भी वहाँ के लोग और गोरे आपस में मिलके रहे, और मिलके रहने नहीं मतलब उनकी जो नेक्स्ट जनरेशन हो वो मिलके हो।
हम्म।
तो उस लो उस बात को लेके भी जो वहाँ के जो मूल निवासी हैं, आज के लोग जो समझ रहे हैं कि भी ये गलत हुआ कि उनको अपनी पहचान खोनी पड़ी, क्योंकि उनके पूर्वजों के साथ कुछ कुछ ऐसा हुआ कि भी अब उनके जो वो प्योर आदिवासी नहीं है।
हम्म। अच्छा, वहाँ पे पर्थ में कितने सारे भारतीय लोग काम करते हैं आपको दिखे होंगे?
आ, मैं पर्थ में 2009 से जा रहा हूँ और 2009 में बहुत ही कम दिखते थे कि एक परसेंट दो परसेंट कुछ ऐसे दिखते थे।
हम्म।
आज के दिन में देखूं कहीं कहीं पर तो लगभग 10 से 20 परसेंट लोग दिख जाते हैं।
हम्म।
और जनसंख्या की बात करें तो शायद इतनी नहीं गई है, क्योंकि कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पर भारत के लोग रहते हैं ज़्यादा हैं और कुछ एरियाज़ हैं जहाँ वो जाते नहीं।
जाते हैं। तो पर्थ भी उन्हीं में से कम जाते होंगे वहाँ।
हाँ, पर्थ में काफ़ी है।
हम्म।
पर्थ के अंदर भी कुछ है, सबब बोलते हैं, जैसे अपने यहाँ कॉलोनी है तो उनका सबब बोलते हैं कि उन सबब में वो लोग जाते हैं, वो रहते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा दिखेंगे।
हम्म।
कुछ में वो नहीं रहते तो वहाँ पे नहीं दिखते।
नहीं देखते हैं। अच्छा, जैसे परवीन जी, आ, सोना तब तक एक कीमती धातु है जब तक आपको पता ही ना हो कि सोना कोई कीमती चीज़ है। तो जब जैसे वहाँ सोना पड़ा रहता था या वहाँ के आदिवासियों को उससे मतलब ही नहीं था, उनके लिए तो वो एक बेकार सी चीज़ होती होगी।
जी बिल्कुल।
तो ये जब ये अंग्रेज गए तो इन्होंने उठाना शुरू किया होगा, तो उस तरह की कोई कहानियाँ हैं वहाँ पे कि लोगों ने किस तरह प्रतिक्रियाएं दी होंगी कि ये क्या उठा रहे हैं पत्थर यहाँ पे?
आ, इस बारे में मेरे सामने कोई लिटरेचर या कुछ आया नहीं, लेकिन क्योंकि सोना जो है वो 20 गुना भारी है, जो उसकी ग्रेविटी जो बोलते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी, वो 20 गुना है कि लोहा है वो 2-3 गुना तक रहता है, पानी से कंपेयर करते हो तो वो बहुत ही भारी होता है।
हम्म।
तो वहाँ के जो मूल निवासी थे उनके लिए वो उसकी कोई कीमत नहीं थी, क्योंकि एक भारी पत्थर जैसा था, जैसे और पत्थर थे वो पत्थर, हाँ वो वो पड़ा था, तो उनको कोई ज़रूरत महसूस नहीं हुई, कोई उसकी वैल्यू नहीं पता रही, क्योंकि उन्होंने कभी यूज़ नहीं किया।
हाँ, और पत्थर पड़े ऐसे। हम्म।
लेकिन जब अंग्रेज वहाँ पे गए तो उनको काफ़ी सारा सोना इसी वजह से ज़मीन के ऊपर मिला,
हम्म।
और इतना मिला कि एक जो नगेट बोलते हैं, एक नगेट उसका आज भी पूरी दुनिया में रिकॉर्ड है, वो सत्तानवे किलो की थी।
अंग्रेजों को मिली।
हाँ जी, नाइन्टी, हाँ नाइन्टी सेवन किलो की, नहीं पड़ी हुई नहीं, मतलब उन्होंने जब खोदा, मतलब हाँ, तब उनको मिला कि नाइन्टी सेवन किलो का लगभग इतने बड़े साइज़ का आ, उनको सोने की एक नगेट मिली।
हम्म। ऐसी पड़ी मिली तब मिले आपको। वो तो रख रखी होगी उन्होंने अभी म्यूजियम में।
हाँ जी, शायद कहीं वो म्यूजियम में रखी हुई है।
हम्म।
अच्छा, जैसे आप जूलॉजिस्ट हो, आप माइंस में काम करते हो, अपना जो haryana है यहाँ पे हम खनन के नाम पे ये पत्थर निकालते हैं और वो भी घरों में घरेलू कामों में इस्तेमाल, थोड़े बहुत स्तर पे कहीं जस्ता उस्ता निकलता होगा महेंद्रगढ़ के आसपास।
हाँ जी। हाँ जी।
तो खनन को लेके हमारी जो haryana सरकार है, अगर यहाँ पे कोई इकोनॉमी को अगर बूस्ट करना हो तो खनन एक बहुत बड़ा माध्यम बन सकता है। जैसे मैं, मेरा चूँकि तोशाम से पास में गांव है तो बहुत साल पहले ही सुनते आए कि तोशाम के पहाड़ में तांबा है।
हम्म।
तो इसको लेके आपने जैसे एक एज ए स्टूडेंट रिसर्च किया हो, कोई काम किया है haryana की किसी भी सरकार ने कि हमारे पास क्या-क्या खनिज उपलब्ध है?
ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक आपने टच किया है।
हम्म,
लगभग दो साल पहले मैं तांबे की या कॉपर की एक्सप्लोरेशन में काम कर रहा था, तो वहाँ से मेरे को ये हुआ कि भी अगर ऑस्ट्रेलिया में है तो क्या भारत में कहाँ है या haryana में कहाँ हो सकता है।
हम्म, हम्म,
तो ऐसे ही मैंने जब खोदा तो जो खेतड़ी में हमारा लगभग सौ साल से ज़्यादा से कॉपर निकल रहा है, हाँ, तो उसके आसपास भी हो सकता है।
निकल रहा है
तो फिर मैंने थोड़ा सा और पढ़ने की कोशिश करी कि भी कोई रिसर्च पेपर या फिर कोई और एक्सप्लोरेशन कोई चली हो, इन्वेस्टिगेशन ऐसे। तो उसमें क्या निकला कि जो खेतड़ी और महेंद्रगढ़ और तोशाम की तरफ की जो पहाड़ियाँ हैं उनकी जो उम्र है वो मिलियंस ऑफ ईयर्स में बोलते हैं, हाँ लगभग बराबर है।
और लगभग बराबर है। हम्म।
तो पॉसिबिलिटी है कि भी वहाँ पर भी कुछ हो, लेकिन जब मैंने उसको इंटरनेट पे देखा या फिर कहीं भी मेरे को इतना ज़्यादा ये हुआ नहीं कि भी कोई अच्छे से काम हुआ है।
अच्छा, कोई बहुत बड़ा रिसर्च हुआ ही नहीं।
नहीं,
तोशाम की पहाड़ी में क्या खनिज है ये किसी ने देखा ही नहीं है आज तक,
आ, जब मैंने इंटरनेट पे देखा तो मेरे को नहीं मिला।
नहीं मिला।
हाँ, संभावनाएं हैं।
तो संभावनाएं तो हैं कि अगर मान लो खनिज निकल जाए इन कहीं भी रिसर्च हो, और वो तो फिर haryana की इकोनॉमी को बिल्कुल बूस्ट कर देगा। अब राजस्थान की जो इकोनॉमी की है इसलिए तो ऊपर उठती है कि वहाँ पे खनिज मिल रहा है, या किसी भी कंट्री में किसी भी स्टेट में अगर खनिज मिल रहा है तो उसकी इकोनॉमी को बढ़ाता है।
हाँ जी, बिल्कुल,
तो अपने वालों को भी ध्यान देना चाहिए।
हाँ जी, बिल्कुल देना चाहिए।
अच्छा, एक और लास्ट सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ। एक जैसे गोल्ड रश था, इसी तरीके का ये अभी एक माइग्रेशन रश चल रहा है, सब भाग रहे हैं बाहर, बहुत मतलब किसी भी कीमत पे बाहर जाना चाह रहे हैं।
हाँ। हाँ जी,
तो जो लोग ऑस्ट्रेलिया जाना चाह रहे हैं, सही तरीका क्या है वहाँ पे, मतलब किन लोगों को ऑस्ट्रेलिया जाना चाहिए?
सही तरीका ये है कि आप जो परिवार और जो बच्चा तैयार है मानसिक रूप से, फाइनेंशियली और आगे पढ़ने के लिए, उसको वहाँ जब वहाँ पर जाना चाहिए।
हम्म।
जो रश में जो आप बता रहे हैं माइग्रेशन रश है, तो माइग्रेशन रश इसलिए ज़्यादा है कि लोग ना रोज़गार के लिए डेस्परेट हो रखी कि उनके पास कोई स्किल नहीं है, लेकिन फिर भी वो जा रहे हैं।
कुछ भी कर लें।
तो कोई ना कोई उनको कोई स्किल सीखना चाहिए या फिर वहाँ जाके सीखना चाहिए ताकि कुछ अच्छा कर पाए। अदरवाइज़ वो फिर एक झूठे सच्चे कागज़ों पे जाएंगे, फिर वो कहीं ना कहीं फंस जाएंगे, उनके घर के वालों के पैसे लगेंगे, उनका टाइम ख़राब होगा और कई बार उनका जीवन भी ख़राब हो जाता है। बहुत सारे बच्चे।
आपके पास तो सिटीजनशिप है उधर की।
हाँ जी, वहाँ की नागरिकता है।
अच्छा, अभी जो लोग जा रहे हैं उनके लिए अब वो मेरे ख्याल से नियम भी सख्त करते जा रहे हैं सिटीजनशिप के।
हाँ जी, ऑस्ट्रेलिया काफ़ी, उनकी गवर्नेंस थोड़ी सी रिएक्टिव है, मतलब काफ़ी फास्ट है, मतलब जल्दी से नियम बदलते रहते हो जो भी परिस्थिति होती है।
हम्म हम्म।
अभी कोरोना टाइम पे क्या हुआ कि वहाँ पर उन्होंने लॉकडाउन लगा दिया कि वो बीमारी वहाँ पर ना आए। लॉकडाउन लगा दिया तो बाहर से कोई आया नहीं। अब वहाँ पर मान लीजिए कि एक साल के, एक साल में लगभग दस लाख स्टूडेंट आते, ये पाँच लाख भी हो सकता है, दस लाख भी, कुछ ऐसी।
हम्म।
तो वो वहाँ आते तो दो साल वहाँ आए नहीं, तो वहाँ पर लोगों की, काम करने वाले लोगों की कमी हो।
कमी होगी। हम्म।
और उसी दौरान क्या हुआ कि ऑस्ट्रेलिया क्योंकि ठीक रहा और बीमारी नहीं थी तो इकोनॉमी अच्छी चली।
हम्म।
जब इकोनॉमी अच्छी चल रही है और लोग नहीं आ रहे तो ये एक बड़ा डबल साइड इफेक्ट हुआ कि उनको पास, उनको चाहिए लोग ज़्यादा और आ नहीं रहे, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों को पिछले एक साल में दरवाजे खोल दिए, तो बहुत सारे लोग आए वहाँ पर लाखों की संख्या में।
हम्म। खोल दिए दरवाजे। हम्म।
अब उन्होंने दरवाजे थोड़े से बंद कर रखे क्योंकि वहाँ पर क्राइसिस आ गया कि भी वहाँ इतने ज़्यादा घर नहीं है कि लोग अच्छे से रह पाए।
अच्छा,
वो नहीं चाहते कि भी कोई आए और उसके लिए घर ना, बिना घर के रहे।
बिना घर के रहे हैं। जैसे अभी यूके में ये क्राइसिस चल रहा है कि वहाँ पे घर नहीं है लोगों के पास, उन्होंने दरवाजे तो खोल दिए भारतीय लोगों के लिए, पढ़ने के लिए लोग जाते हैं, हालांकि पढ़ने पढ़ता कोई नहीं है वहाँ पे, सब लोग काम करने जाते हैं।
हम्म, हाँ जी,
तो किन जो स्किल्स है उनकी ज़्यादा डिमांड वहाँ पे है,
ये इसके लिए ऑस्ट्रेलियन इमिग्रेशन वाले अपनी वेबसाइट पे एक पूरी लिस्ट डालते हैं कि भी कौन कौन से स्किल की उनको ज़रूरत है। तो ऑस्ट्रेलिया में हर स्किल को कैटेगराइज कर रखा है कि भी ये स्किल है तो उसकी ये ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। तो ऐसे लगभग मान लीजिए कि 500 स्किल्स है, तो उन 500 में से 100 स्किल्स की उनको ज़रूरत है। उन 100 स्किल्स की वहाँ पे लिस्ट में है कि भी आप इन इन स्किल्स की उसको देख के जाए, समझ के जाए, क्योंकि क्या है कि ऑस्ट्रेलिया में सारी चीज़, काफ़ी चीज़ें ट्रांसपेरेंट है, तो आपको 80-90 परसेंट इन्फॉर्मेशन वहाँ की जो सरकारी वेबसाइट है उस पर मिल जाती है।
उस उसको देख के ही जाएंगे।
आपको रास्ता क्लियर हो जाता है कि इसके बाद ये ये चीज़ें आप कर सकते हो। आपको पढ़ना है, पढ़ के वापस आना है, पढ़ के वहाँ रहना है, जो भी परिस्थिति, आप अपना ज्ञान लो, अपना डिसीजन लो और फिर आगे कदम बढ़ाओ, बजाय कि किसी के कहने पे कि हाँ ऑस्ट्रेलिया अच्छा है आप वहाँ जाओ और फिर वहाँ पर आपके लिए फिट ना हो।
अच्छा, आपने कभी छुट्टियों में ट्राई नहीं किया सोना ढूंढने के लिए कि चलो मैं भी निकल जाऊं ये लेके मेटल डिटेक्टर हैं?
नहीं, अभी तक मौका लगा नहीं है। हाँ, अभी तो भाई हाँ जी, ट्राई करेंगे।
ट्राई करोगे?
<laughs>
<laughs> उम्मीद करते हैं parveen sangwan जी को वहाँ पे सोना मिल जाए ढूंढते हुए। और माइंस से जुड़ा हुआ अगर आप इस रोज़गार से जुड़ी हुई कोई जानकारी इनसे ऑस्ट्रेलिया से संबंधित लेना चाहते हैं तो मैं इनका जो ऑस्ट्रेलिया का व्हाट्सएप नंबर है वो आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो आप व्हाट्सएप से इनसे जानकारी ले सकते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं इसमें आपको, है ना?
नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है,
क्योंकि ब- haryana के भाई आपको ज़्यादा से ज़्यादा मतलब जानकारी लेंगे तो आप दे देना जितना संभव हो सके उनको।
बिल्कुल।
शुक्रिया आप आए और आपने बातचीत की और इतनी अच्छी माइंड से जुड़ी जानकारियाँ मुझे दी। नमस्कार।
नमस्कार।